तो चलिए शुरू करते हैं जंतु विज्ञान की शाखा, जिसे ब्रांच ऑफ जूलॉजी बोलते हैं। इसमें जितने भी क्वेश्चन हैं 26 क्वेश्चन है और फास्ट क्वेश्चन रहेंगे, कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन करवाएंगे। और सिर्फ इसमें नो लेक्चर, अगर जिसमें डॉट लगे आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, उसका सोल्यूशन मिलेगा। अगर सच में गलत होगा, बुक अगर गलत देगा, उसका डिटेल आपको दे दिया जाएगा। ओके, तो चलिए फास्ट करते हैं, क्योंकि अगर मैं पूरा सोल्यूशन करने जाता हूं तो उसमें क्या होता है कि आपका mock test नहीं हो पाएगा और एग्ज़ाम आपके सामने है तो होने में मुश्किल हो जाएगी, क्योंकि हमें अभी फिजिक्स केमिस्ट्री का बाकी है और भी जो Ncert चला रहा हूँ वो भी चलना है। अभी हमारे पास रिमाइंडर बुक का जो है ज्योग्राफी बचा हुआ है वो भी करवाना है, क्योंकि कोई भी एग्ज़ाम देने जाएँ रिजल्ट Nalin academy से आना चाहिए, मतलब कोई भी क्वेश्चन लड़े तो Nalin academy का क्वेश्चन वहाँ पे होना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं जोश और एनर्जी के साथ, बस भरोसा रखें और एग्ज़ाम देने जाएं। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि मानव त्वचा का अध्ययन करने वाली विज्ञान की शाखा कहलाती है, क्या कहलाती है बताइएगा। मानव त्वचा का अध्ययन करने वाले विज्ञान को क्या कहा जाता है बता सकते हैं तो बताइएगा। तो ऑप्शन नंबर डी डर्मेटोलॉजी। जैसे ही मानव त्वचा की बात करेगा डर्मेटोलॉजी कर देंगे, है ना। ऐसे मानव त्वचा विज्ञान कहा जाता है, ठीक है, त्वचा विज्ञान भी कहा जाता है, जिसे इंग्लिश में डर्मेटोलॉजी कहते हैं। दूसरा प्रश्न, अस्थियों का अध्ययन, अस्थियों मतलब हड्डियों का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? मतलब हड्डियों का अध्ययन जो करते हैं विज्ञान की कौन सी शाखा के अंतर्गत करते हैं, कौन से ब्रांच से करते हैं बताइएगा। तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं option number B osteology, osteology बोलते हैं और ये सही आंसर है। चलिएगा तीसरा प्रश्न आपके सामने है। तीसरा प्रश्न क्या कह रहा है कि जीवों के संक्रमण के विरुद्ध प्रतिरोध का अध्ययन किया जाता है। तो जीवों के संक्रमण के अगर विरुद्ध लड़िएगा मतलब प्रतिरोध का अध्ययन क्या कहलाएगा बता सकते हैं? तो हम अच्छे से बताएंगे। जैसे ही प्रतिरोध की बात होगी, इम्यूनिटी की बात होगी तो इम्यूनोलॉजी कहलाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी लगाएंगे वो सही लगाएंगे। चलिएगा चौथे प्रश्न की बात करते हैं। चौथा प्रश्न है कि पोलियोटोलॉजी मतलब पॉली अलग कर दीजिए, ओंटोलॉजी अलग कर दीजिए। तो पोलियो ओंटोलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है बताइएगा तो बता दीजिए। तो हाँ, चौथे प्रश्न का आंसर का जवाब ऑप्शन नंबर डी जीवाश्म का करते हैं हम लोग इसमें अध्ययन। तो आपसे ये भी सवाल पूछ सकता है कि जीवा जीवाश्म के अध्ययन को क्या कहा जाता है, तो पोलियो ओंटोलॉजी कहा जाता है, याद रखिएगा। चलिए पांचवें प्रश्न को ध्यान में रखते हुए चलेंगे। पांचवें प्रश्न में है कि कीड़ों का अध्ययन को कहते हैं, तो कीड़ों का अध्ययन मतलब इंसेक्ट के अध्ययन को क्या कहते हैं, एंटेमोलॉजी कहते हैं। क्लियर। आगे चलेंगे, एंटेमोलॉजी ऐसे भी लिखाता है और नहीं तो ऐसे लिखाता है, एंटोमोलॉजी भी बोलते हैं, ठीक है। चलिएगा छठे प्रश्न है कि तितलियों के अध्ययन को कहते हैं, क्या कहते हैं? तितलियों के अध्ययन को कहेंगे हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि तितलियों के अध्ययन को कहते हैं लेपीटेरियोलॉजी कहते हैं। तो लेपी कभी-कभी ऐसे लिखाता है, लेपी ठीक है, लेपिड हो जाता है, लेपिड ऐसे लिखाता है, लेपिड टेरियोलॉजी लिखाता है कभी कभी, ठीक है, याद रखिएगा। गूगल पे आप सर्च करिएगा तो ऐसे लिखाएगा, नहीं तो ऐसे लिखाता है, जैसे लिखाता है कोई दिक्कत नहीं, अर्थ वही होता है, लेपिटेरियोलॉजी की तितलियों के अध्ययन से संबंधित है। सातवां प्रश्न है, मतलब प जो है ना आधा लिखा जाता है कभी कभी, ये जरूर ध्यान रखिएगा। मछलियों से संबंधित अध्ययन कहलाता क्या है? मछलियों से संबंधित अध्ययन को कहते हैं, बहुत अच्छे से बताइए तो हम कहेंगे इक्थ, इक्थोलॉजी कहते हैं, इक्थोलॉजी कहा जाता है, ये जरूर ध्यान रखिएगा। यहाँ पे इक्थोलॉजी के जगह पे इची, इचिथयोलॉजी भी लिखा जाता है, याद रखिएगा, ठीक है, च भी लिख देता है क के जगह पे, तो ये जरूर ध्यान रखना है, ठीक है। तो आपका सातवां प्रश्न का आंसर का जवाब जो देंगे सी, वो सही जवाब देंगे, ठीक है। अब चलते हैं आठवें प्रश्न की बात करते हैं। आठवां प्रश्न है आर्नी, आर्नीथोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? बताइए, आर्नी, आर्नीथोलॉजी में किसका अध्ययन करिएगा बताएंगे? हाँ बताएंगे, जरूर बताएंगे। पक्षियों का अध्ययन होता है और किसी का नहीं होगा। नौवें प्रश्न में है हिस्टोलॉजी किससे संबंधित है? तो हिस्टोलॉजी किससे संबंधित होगा पता है? उत्तक से, टिश्यू से, है ना, बताइए क्या? यस, टिश्यू से संबंधित है, याद रखेंगे। देखिए दसवां प्रश्न है, कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन कहलाता है ओंकोलॉजी। ओंकोलॉजी जो देख रहे हैं वो कैंसर संबंधी रोग है, ठीक है। ये जो आप देखिएगा बी वो नहीं होगा क्योंकि ओंकोलॉजी जैसे शब्द आए तो कैंसर से संबंधित है। चलिए ग्यारहवां प्रश्न है, मोलास्का समुदाय के जंतुओं के कवच यहाँ पर लिखा हुआ का अध्ययन कहलाता है। देखिए मोलास्का सिर्फ रहता, मोलास्का के अध्ययन को कहलाता तो हम मेले, मेलेकोलॉजी लगा देते, सही होता, लेकिन यहाँ पे हमको क्या लिख रहा है, समुदाय के, मोलास्का के समुदाय के जंतुओं के कवच का अध्ययन करने के लिए बोल रहा है, तो कॉन्कोलॉजी, और ज्यादातर कॉन्कोलॉजी ही टिक लगा के आएगा, ये जान लीजिए। बारहवां प्रश्न है, उस विज्ञान को जो आनुवंशिकता के नियमों द्वारा मानव जाति की उन्नति का अध्ययन करता है कहते हैं, क्या कहते हैं? तो जैसे ही आनुवंशिकता की बात करेगा, ठीक है, और नियमों की बात करेगा और मानव जाति की उन्नति की बात करेगा, उसके अध्ययन की बात करेगा, तो उसे यूजेनिक्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? यूजेनिक्स बोलते हैं, जो कि बारहवां प्रश्न का आंसर का सवाल दो देंगे, ऑप्शन नंबर सी वो सही देंगे। तेरहवां प्रश्न है, कीटों से संबंधित, कीटों से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा कहलाती है। अब कीट से संबंधित है तो कीट से संबंधित था तो क्या था बताइएगा। सिंपल सवाल, ऑप्शन नंबर ए एंटोमोलॉजी। देखिए एंटोमोलॉजी कर दिया, एंटोमोलॉजी होगा, ठीक है, एंटोमोलॉजी कर दिया है और एंटीमोलॉजी दोनों एक ही तो है, है ना, जो कि ऊपर बढ़े थे तो उसी को खाली ऐसे अलग ढंग से लिख दिया है। एंटोमोलॉजी याद रखेंगे।
जंतु विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत जंतु की बाह्य आकृति मतलब बाहरी आकृति एवं बाह्य संरचना मतलब बाहरी संरचना का अध्ययन किया जाता है, कहलाता क्या है बता सकते हैं तो बताइएगा। तो 14 प्रश्न का आंसर का जवाब ऑप्शन नंबर सी मॉर्फोलॉजी कहलाता है। ये सही है, क्यों? क्योंकि जंतु की अगर बात करें, जंतु की अगर बाहरी आकृति की बात करें, बाहरी संरचना की बात करें, उसके अध्ययन की बात करें तो मॉर्फोलॉजी कहेंगे। पंद्रहवां प्रश्न की बात करते हैं। पंद्रहवां प्रश्न है कि जंतु विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत अनुवांशिक लक्षणों तथा उसकी वंशागति का अध्ययन किया जाता है क्या कहलाएगा, बता सकते हैं? तो हम जेनेटिक्स के सिवा और क्या कर सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते। पंद्रहवां प्रश्न का डी लगाएंगे वो सही लगाएंगे। सोलहवां प्रश्न है जंतु तथा उसके आसपास के वातावरण संबंधी अध्ययन को कहते क्या हैं? तो हम वातावरण जैसे ही बात आएगा पारिस्थितिक तंत्र को याद आया होगा, इकोसिस्टम याद आया होगा। क्या मैंने सही बोला? एकदम सही बोला, और आप टिक लगा के आइएगा इसी को। सत्रहवां प्रश्न की बात करेंगे, मांसपेशियों का अध्ययन कहलाता है। जैसे ही मांसपेशियों की बात होगी तो मांसपेशियों का अध्ययन कहलाता है मायोलॉजी। याद रखिए माइकोलॉजी नहीं, मायोलॉजी, मायाजाल, मायोलॉजी याद रखेंगे। मांसपेशियां मायोलॉजी याद रखेंगे, याद करते हैं मतलब अध्ययन करते हैं। अठारहवां प्रश्न, जनसंख्या का अध्ययन कहलाता है। तो जैसे ही जनसंख्या का अध्ययन की बात करेगा तो आप क्या लगा देगा? डेमोग्राफी लगा दीजिएगा, जियोग्राफी नहीं, जनसंख्या की बात कर रहा है तो डेमोग्राफी हो जाएगा, याद रखेंगे। अठारहवां प्रश्न का डी लगाए वो सही लगाए। ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन है ना, ठीक है, चलेगा। उन्नीसवां प्रश्न की बात करते हैं। तो उन्नीसवां प्रश्न है, मधुमक्खियों का पालन कहलाता है एपीकल्चर। इसमें सोचना क्या है, ये सब तो इजी है, हलवा है ना। बीसवां प्रश्न बताइए, रेशम पालन कहलाता क्या है? तो सेरिकल्चर। ये सब भी आपके लिए हलवा है, है ना, लेकिन हलवा ही गड़बड़ाता है, इसलिए कॉन्फिडेंस रखें, ओवर कॉन्फिडेंस ना रखें। इक्कीसवां प्रश्न है, विज्ञान की शाखा न्यूरोलॉजी से कौन सा अंग का अध्ययन किया जाता है, बता सकते हैं? तो हम बताएंगे न्यूरोलॉजी संबंधित है। मतलब न्यूरोलॉजी में क्या होता है ना कि न्यूरोलॉजी से संबंधित अगर बात करें तो हम जानते हैं कि स्नायु, स्नायु जो तंत्र देख रहे हैं वही आंसर होगा, क्योंकि ये तंत्रिका तंत्र कहलाता है, स्नायु तंत्र, ठीक है। तो तंत्रिका तंत्र में मस्तिष्क से भी जुड़ा है, रीढ़ की हड्डी से भी जुड़ा है, मतलब हर चीज़ से उसमें जुड़ा हुआ है तंत्रिका तंत्र में। इसीलिए जो न्यूरोलॉजी जैसे शब्द आए तो तंत्रिका तंत्र लगा देगा, उसी का दूसरा नाम है स्नायु तंत्र बोला जाता है। बाईसवां प्रश्न है, जेरेंटोलॉजी निम्नलिखित में से किसके अध्ययन से संबंधित है? जैसे ही जेरेंटोलॉजी शब्द आएगा तो हम जानते हैं ये शब्द जो होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, क्योंकि वृद्ध, जो वृद्ध व्यक्ति हैं उनसे संबंधित बात करता है। तो वृद्धि उम्र बढ़ने की सीमा से बात करता है, उम्र की जो बढ़ता है उससे संबंधित है, उसी को कहते हैं जेरेंटोलॉजी। उसमें जेरेंटोलॉजी में ये अध्ययन करते हैं, ठीक है। वृद्धि मतलब वृद्ध मतलब वृद्ध मतलब बुढ़ारी, जैसे हमारी उम्र जो बढ़ रही है उसकी अध्ययन करते हैं इसमें।
वृद्ध, वृद्ध हो गया, वृद्धि नहीं वृद्ध हो गया। तेईसवां प्रश्न है पीडिया, पीडियाट्रिक्स, पीडियाट्रिक्स निम्नलिखित में से किसके अध्ययन से संबंधित है? तो जैसे ही पीडिया, पीडिया मतलब बेबी जैसा याद आया होगा, शिशु जैसा, तो शिशु रोग से संबंधित है। तो पीडियाट्रिक्स जो होते हैं वो शिशु के अध्ययन उसमें किया जाता है। और जेरेंटोलॉजी आएगा तो उसमें हम वृद्धि मतलब उम्र दराज व्यक्ति का अध्ययन करेंगे, मतलब बीमारी का जो है अध्ययन करेंगे। चौबीसवां प्रश्न है टिश्यू कल्चर मतलब उत्तक, टिश्यू मतलब उत्तक, तो टिश्यू कल्चर का अध्ययन किसके लिए उपयोगी है? तो टिश्यू कल्चर का जैसे ही हम शब्द का इस्तेमाल करेंगे तो अनुवांशिक के लिए शब्द लगा देंगे, ठीक है। 25 क्वेश्चन है कि रक्त में एंटीबॉडी, देखिए एंटीबॉडी यहाँ पे होना चाहिए, एंटीबॉडी कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों लिखा था। तो एंटीबॉडी एवं एंटीजन के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो जैसे ही एंटीबॉडी और एंटीजन की बात करें तो रक्त से संबंधित है, ब्लड से संबंधित है, तो उस अध्ययन को क्या कहेंगे? तो हम कहेंगे उस अध्ययन को ऑप्शन नंबर सी सीरोलॉजी कहा जाता है, ठीक है। चलिए 26 क्वेश्चन नंबर है कि पारिस्थितिक विज्ञान इकोलॉजी का संबंध जो है किससे? अब जैसे इकोलॉजी आ गया, पारिस्थितिक संबंध आ गया, तो उसमें वातावरण तो निश्चित है और वातावरण तो एक ही में है, तो ऑप्शन नंबर सी शरीर संरचना से लेके वातावरण से भी संबंधित जुड़ाव जो है उसे ही तो पारिस्थितिक विज्ञान कहते हैं, जिसे इको विज्ञान कहते हैं। उसमें अध्ययन करते हैं हम लोग शरीर, शरीर संरचना और वातावरण से। तो चलिए आज के लिए बहुत ईजी, बहुत कम समय का क्वेश्चन आपके लिए ख़त्म, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। जय हिंद, जय भारत। नेक्स्ट टॉपिक ज्योग्राफी का विश्व जल संधि, तैयार रहें और देखते रहें। और एनसीईआरटी का हिस्ट्री का नेक्स्ट चैप्टर जो आ रहा है पंजाब और मैसूर, तो तैयार रहें आज वीडियो देखने के लिए रातों रात। चलिए आप हैं तभी हमें ये स्लोगन हमेशा याद रखें, क्योंकि आपके बिना मैं नहीं हो सकता, क्योंकि कितना भी हो जाए लेकिन आपके बिना मैं कुछ नहीं। Thank you, thank you, thank you.